बिहार विधानसभा के लिए 2025 में होने वाले आम चुनाव में 40 महिला और 40 मुसलमानों को टिकट देने का ऐलान कर चुके प्रशांत किशोर ने चार सीटों के उपचुनाव में ही फॉर्मूला राजनीति का श्री गणेश कर दिया। तीन सप्ताह पहले जन suraaj party बनने वाले प्रशांत किशोर को पहली परीक्षा में ही दो दो सबक मिल गए हैं। आज को पहले घोषित उम्मीदवार दो सीटों पर बदलना पड़ा। पीके ने चार सीटों के उपचुनाव से चुनावी राजनीति में दस्तक देने जा रही jan suraaj party के लिए एक राजपूत, एक कुशवाहा, एक पासवान और एक मुसलमान कैंडिडेट चुना है। जी हाँ, मैं रोशन और आप देख रहे हैं Rauni Times. Rauni Times में आपका स्वागत है। सुराज पार्टी की कैंडिडेट लिस्ट में सवर्ण, पिछड़ा, दलित और अल्पसंख्यक सबके लिए जगह बनाई गई है। प्रशांत के फॉर्मूला को सामने रखकर जब राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन एनडीए और इंडिया गठबंधन महागठबंधन के उम्मीदवारों की सूची देखते हैं तो कुछ चीजें साफ झलकती है। मुस्लिम वोटों के सबसे बड़े दावेदार महागठबंधन की लिस्ट में एक भी मुस्लिम कैंडिडेट नहीं है। जिस कुशवाहा वोट की नाराजगी के कारण एनडीए के हाथ से शाहाबाद और मगध क्षेत्र की कई सीटें निकल गई, राजद की लिस्ट में जगह नहीं मिल पाई है। सीट दर सीट देखे तो भोजपुर, आरा जिले के तरारी सीट पर यादव और भूमिहार के बीच प्रशांत ने राजपूत को लड़ाया है। यहाँ महागठबंधन से सीपीआई माले ने राजू यादव को लड़ाया है, जबकि एनडीए से बीजेपी ने विशाल प्रशांत उर्फ सुशील पांडे को टिकट दिया है, जो बाहुबली भूमिहार सुनील पांडे के बेटे हैं। जनसुराज ने राजपूत जाति से किरण सिंह को उतारा है, जो पहले घोषित कैंडिडेट और देश के पूर्व उप सेना प्रमुख लेफ्टिनेंट जनरल एस के सिंह की जगह ले रही है। ये सीट सुदामा प्रसाद के आरा से सांसद बनने के कारण खाली हुई है। रामगढ़ में महागठबंधन से आरजेडी ने सुधाकर सिंह के भाई और जगदानंद सिंह के बेटे अजीत सिंह को लड़ाया है। भाजपा ने अशोक सिंह को टिकट दिया है। ये दोनों राजपूत समाज से आते हैं। मायावती की बसपा ने पिंटू यादव को सिंबल दिया है, तो वहीं प्रशांत किशोर ने यहाँ कोयरी जाति से आने वाले सुशील सिंह कुशवाहा को लड़ा दिया है। जबकि रामगढ़ में कुशवाहा बहुत ज्यादा नहीं है, लेकिन बाकी दलों की लिस्ट में कुशवाहा गायब देखकर पीके ने यह दाव चला है। ये सीट सुधाकर सिंह के बक्सर से सांसद बनने से खाली हुई थी। belaganj में महागठबंधन से आरजेडी ने सुरेंद्र यादव के बेटे विश्वनाथ यादव को टिकट दिया है। वहीं एनडीए गठबंधन से जेडीयू ने मनोरमा देवी को लड़ाया है, जो यादव समुदाय के हैं। दो यादव की लड़ाई में jan suraaj party ने एक मुसलमान मोहम्मद अमजद को उतारा है। प्रशांत किशोर ने यहां पहले एक रिटायर्ड प्रोफेसर खिलाफत हुसैन को टिकट दिया था, लेकिन जिस सभा में यह घोषणा हुई वहां अमजद के समर्थकों ने कथित तौर पर हंगामा कर दिया था। ये सीट सुरेंद्र यादव के जहानाबाद से एमपी बनने के कारण खाली हुई है।
अब बात करें इमामगंज की, अनुसूचित जाति के लिए सुरक्षित सीट है। जीतन मांझी की खाली की गई इस सीट से एनडीए में हमने उसकी बहू और उनके मंत्री बेटे संतोष सुमन की पत्नी दीपा मांझी को लड़ाया है। महागठबंधन से आरजेडी ने भी एक महादलित राजेश मांझी को टिकट दिया है, जो एक बार गया सीट से सांसद भी रह चुके हैं। इस सीट पर दो मांझी कैंडिडेट के बीच चिराग पासवान ने एक पासवान को टिकट दिया है। जनसुराज पार्टी की कैंडिडेट जितेंद्र पासवान स्थानीय डॉक्टर है। जनसुराज ने भी अपने दलित कैंडिडेट जितेंद्र पासवान को टिकट दिया है। 2025 के फाइनल विधानसभा चुनाव से पहले प्रशांत किशोर और उसकी jan suraaj party के लिए चार सीटों का उपचुनाव सेमीफाइनल है। इसमें उनके डेटा, उनके फॉर्मूले, उनके वादे, दिखाए गए सपनों की पहली परीक्षा हो जाएगी, क्योंकि वे खुद कहते हैं आप सही कैंडिडेट चुन लो, लड़ाना और जिताना मुझ पर छोड़ दो। तो अब देखना है तेईस नवंबर को। जी हाँ, अभी तो सभी पार्टी जीत रहा है, अभी टोटल पार्टी जीत रहा है, फाइनली रिजल्ट तो तेईस नवंबर को ही आएगा। जी हाँ, और उस दिन ही पता चलेगा कि वाकई में प्रशांत किशोर जी कितने पानी में है, वाकई में उनका क्या हुआ। विशेष इस पर आप लोगों का क्या कमेंट राय विचार है? क्या आप लोगों को लगता है कि jan suraaj party से इस उपचुनाव में एक भी कैंडिडेट जीतेगा या वाकई में नहीं जीतेगा? सो प्लीज आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, देखते रहिए Rauni Times.